Hi, this is Puneet Tyagi, a Delhi based fashion model. आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो स्पेशली उनको अच्छी नहीं लगेगी जो salman khan के हेटर्स हैं, बट हाँ at the very same time जो salman khan को प्यार करते हैं, salman khan के फैंस हैं, उनके लिए ये बहुत ही एक अच्छी वीडियो है। क्योंकि यार आज के टाइम पर हम जो भी fashion कर रहे हैं, जो भी fashion है, वो चाहे H&M आपको ला के दे रहा हो, चाहे ज़ारा ला के दे रहा हो, कहीं ना कहीं salman khan वो 90s में पहले 80s में कर चुका है। तो यार अब बताता हूँ मैं वो कौन कौन से फैशंस थे जो आज हम फॉलो कर रहे हैं और salman khan बहुत पहले से चला रहे हैं उन चीज़ों को। तो without wasting much of your time, let's get started.
महबूब दे देखने कारण।
जो पहला स्टाइल salman khan ने हमें दिया था वो भी 90s में, वो था लंबे बालों का। क्योंकि आज के टाइम पर भी बहुत ही एक मतलब वाइड स्प्रेड ट्रेंड है मॉडलिंग में भी और एक्टिंग में भी कि वो बाल लंबे रखते हैं। तो यार 90s में या फिर I guess 80s के लास्ट में या मिड में चंद्रमुखी मूवी थी जिसमें salman khan के बहुत ही ज़्यादा लंबे बाल थे। तो ये उस टाइम से salman khan लंबे बाल रख रहे हैं और हम आज उस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं। अब जो दूसरा fashion सेंस या फिर मैं कहूँगा जो दूसरी चीज़ salman khan fashion में लेके आए वो थे आपकी लेदर जैकेट्स विद पैचेस। तो आज ज़ारा पे, H&M पे आप देखते होंगे वो बड़े बड़े पैच वाले, उस पर कभी बाइकर्स वाली बोल देते हैं उसको। बहुत सारी ऐसी जैकेट जो है मार्केट में है आज के टाइम पर। बट यार 90s में और लेट 80s में वो चीज़ आना एक बहुत ही ज़्यादा एक डिफिकल्ट चीज़ थी। उस चीज़ को लोग एक्सेप्ट नहीं करते थे उस टाइम पर इतना ईजीली। बट salman khan ने उस टाइम पर लेट 80s और 90s में लेदर जैकेट पहनी थी विद पैचेस। तो आपको इमेज यहाँ पे दिख रही होगी। अब जो तीसरी चीज़ salman khan ने स्टार्ट करी थी और जो हम आज पहन के बहुत ट्रेंडी समझते हैं, आपको बहुत ज़्यादा अपने आप को फैशनेबल समझते हैं, वो है रिप्ड जीन्स। तो यार आप जाते होगे बड़े बड़े ब्रांड्स पे रिप्ड जीन्स मांगने के लिए, उसको रगड़ भी बोलते हैं, रिप्ड भी बोलते हैं, टोन भी बोलते हैं और भी पता नहीं क्या क्या बोलते हैं। तो आज भी आपके घर वाले आपको टोकते होंगे कि क्या फटी हुई जीन्स पहन रहा है, दोस्त यार चढ़ाते होंगे। और उस टाइम पर 90s में प्यार किया तो डरना क्या में, ओ ओ जाना जाना आपका जो सॉन्ग था salman khan, उस टाइम पर salman khan ने वो रग्ड जीन्स पहनी थी और शर्टलेस वाला जो ट्रेंड था वहाँ से स्टार्ट हुआ था salman khan का। तो मतलब यार जो हम आज करने से डर रहे हैं वो उस टाइम पर हो चुका है ऑलरेडी। तो salman khan ने ये भी हमें एक स्टाइल दिया, एक fashion दिया है। जो चौथी चीज़ salman khan ने हमें दी है और जो हम आज करते हैं, पहनते हैं, गोवा जाते हैं, बाली जाते हैं, तो हम फॉलो करते हैं उस ट्रेंड को, जहाँ पर हम डेनिम जीन्स और एक वेस्ट या सैंडो जिसको बोल देते हैं, या मुंबई में शायद गंजी बोल देते हैं उसको, तो इन चीज़ों को पहन के हम आज स्टाइलिश समझते हैं अपने आप को। लेकिन salman khan ने ये चीज़ उस ज़माने में पहन के छोड़ दी है।
अब जो पांचवी चीज़ जो salman khan हमें सिखाता है वो ये है, खैर इसको बताने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये क्या चीज़ है। अच्छा, तो आप ज़ारा पे जाते होगे, आप H&M पे जाते होगे, आप खैर बार बार मैं इन दोनों ब्रांड्स के नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि सबसे ज़्यादा मोस्ट फैशनेबल ब्रांड आज के टाइम पे वो यही है इंडिया में। तो या फिर आप इंस्टाग्राम भी जब स्क्रॉल करते होगे तो बहुत सारे इंस्टा मॉडल्स होंगे जो बहुत ज़्यादा फैशनेबल एसेसरीज यूज़ करते हैं, जैसे कि आपके ब्रेसलेट्स वगैरह। तो ब्रेसलेट लाने वाली चीज़, मतलब जो ब्रेसलेट, जो एक आदमी जो ब्रेसलेट लेके आया था वो मेरे हिसाब से 90s में salman khan था, जो आज भी मतलब आप देखोगे वो ब्लू वाला जो उसका ब्रेसलेट है, अब कितने र्यूमर्स फैले कि वो उसने ऐश्वर्या राय ने उसको दिया था या फिर जो भी है XYZ चीज़, बट देखने वाली चीज़ ये है कि यार 90s में और 80s में salman khan ने ब्रेसलेट का ट्रेंड स्टार्ट किया था, जो आज भी लोग बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। अब जो सिक्स्थ चीज़ salman khan ने इंडिया के fashion में एड ऑन दी है वो है सिल्वर इयरिंग्स। तो नॉर्मली पहले बड़ा मजाक उड़ाया जाता था इस चीज़ को लेके कि यार इयरिंग पहन रहा है, लड़कियाँ पहनती हैं, इयरिंग लड़कों के लिए नहीं है ये चीज़। तो it is after when Salman Khan started wearing silver earrings कि ये चीज़ ट्रेंड में आई थी, क्योंकि इससे पहले नहीं पहनते थे इतने ज़्यादा। बट वही है कि हम इंडियंस फॉलो करते हैं सेलेब्स को हर चीज़ में, अब वो चाहे ड्रेसिंग सेंस हो, चाहे वो उनका मेकअप हो, चाहे कुछ भी हो। तो जो इयरिंग्स चलाने वाला कोई एक ऐसा सेलिब्रिटी में अगर जो बोलूँ तो मुझे नहीं दिखता salman khan से पहले कोई एक आदमी इयरिंग पहनता होगा। तो इयरिंग देने वाला भी जो स्टाइल है वो salman khan का था।